हाँ पहले सबसे पहले देखो ए पार्ट में ना copy and complete the table करने के copy and complete the table ठीक है? इसमें पहले टेबल कंप्लीट करेंगे। इसमें टेबल कंप्लीट करने के लिए देखो, इन्होंने वैल्यूज़ दी है एक्स की सारी की सारी, है ना? ठीक है माइनस थ्री माइनस टू सारे दिए ना? करेंगे ना सबसे पहले हम ना वो फार्मूला दे दिए y equal to x के रहा। हाँ इसमें ना सारी वैल्यू पुट करो और निकालो। ये लिखिए ना y equal to x के लिखे ना तो x की वैल्यू जैसे माइनस वन का लोगे, यानी माइनस वन का स्केल लोगे तो y की वैल्यू निकल आएगी। ठीक है, इस तरह ये माइनस थ्री का स्केल लोगे, फिर y के नीचे वाली लिखा है पूरा पहले टेबल कंप्लीट करो, सही है? चलो शाबाश। पूरा टेबल कंप्लीट करो, मुझे चेक करा दो, ठीक है? पहला पार्ट तो कंप्लीट हो गया हमारा copy and the complete the table ये हो गया। अब इसमें क्वेश्चन है to use a scale of two centimetre to present one unit है ना? ऑन हॉरिजॉन्टल एक्सिस ये इन्होंने जो लिखा है ना हॉरिजॉन्टल वर्टिकल एक्सिस इसके मुताबिक हम स्केल लेंगे, अब ड्रॉ करेंगे, ठीक है? ग्राफ समझा गया? ठीक है, ये स्केल पढ़ लो ना कितना लिखा हुआ है तुम्हें, ये तो यहाँ से नज़र आ रहा है। Use the scale of two centimetre to represent one unit draw horizontal axis मैंने बता दी माइनस थ्री से लेके तुमने हॉरिजॉन्टल एक्सिस में बताऊँ क्या लेना? माइनस थ्री से लेके थ्री तक लेना है पहले ग्राफ और इसमें वर्टिकल एक्सिस का भी क्या लिखे use two centimetre to represent five unit यानी दो सेंटीमीटर के बाद फाइव लिखना है, फिर टेन लिखना है, फिर फिफ्टीन लिखना है, ठीक है? और फिर इसके बाद वर्टिकल एक्सिस मैंने बता दी माइनस ट्वेंटी सेवन से पॉजिटिव ट्वेंटी सेवन तक लेना है वर्टिकल एक्सिस में। पहले ये ग्राफ ड्रॉ करो ना, ये इस, इस, इस लाइनें लगाओ और ये जो इन्होंने जिस तरह स्केल दिया ना ये ड्रॉ करो शाबाश। इसने जो स्केल लिखे ना ये सही लिखे ना इसके मुताबिक कर लो ना ठीक है? लिखा तो फाइव हाँ ठीक है पहले ये लाइनें ड्रॉ करो और ये जो इन्होंने स्केल फैक्टर लिखा है ना बुक में तो उसके मुताबिक लाइन ड्रॉ करो चलो शाबाश। ना पहले जो दो है ना टू लिख लो आगे चलो शाबाश। हाँ ठीक है ठीक ठीक है ये ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों के सही है ना? तो अब ठीक है ये ये रहा तुम्हारा हो गया अगला आगे देखो चेक करो आगे कौन सा पार्ट है? हाँ। हाँ जो वैल्यूज़ है ना अब वो पुट करके ना कर्व बना दो जो भी बनता है ठीक है? यहाँ वैल्यू पुट करो इसमें सारी शाबाश। और फिर मुझे चेक करा दो ठीक है? ठीक। ठीक है फोर ब्लॉक के लोगे ट्वेंटी सिक्स आएगा फिर फोर ब्लॉक के लोगे ट्वेंटी सेवन बन जाएगा ठीक है? यहाँ तक बना लो ट्वेंटी सेवन ठीक है? वहाँ पर डॉट लगा लो ठीक है? हाँ ठीक है ना तुमने बना दिए ना ये ऊपर यहाँ तक सही बनाया ना ऊपर से कर्व ले जाओगे बिल्कुल सीधी स्ट्रेट ज्वाइन नहीं करोगे इधर से थोड़ा कर्व बनाना है तुमने हाँ यहाँ तक ठीक बनाया तुमने बिल्कुल यहाँ से थोड़ा कर्व बना के आगे ले जाना है ठीक है? कर्व बनाओ ऊपर से खुद ही बनाते हैं हाँ ठीक है।
ठीक है, ये सही लगाई है ना, यहाँ तक नेगेटिव और नेगेटिव वन और नेगेटिव वन लगा दिए ना, तो अब इसको थोड़ा कर्व के फॉर्म में ऊपर ले जाओ ना, सीधी नहीं ले जानी में बता तो ये ठीक लगाए है ना। हाँ एक कर्व है ना, थोड़ा कर्व सा बनाओ और उससे ज्वाइन कर दो, शाबाश। हाँ बिल्कुल कर्व लाओ, शाबाश। हाँ इस, इस तरह ले जाओ कर्व। हाँ कर्व ला के ना उसको थोड़ा ऊपर ले जाते हो, फिर इस ज्वाइन बनाते करते हैं, ठीक है, शाबाश। हाँ हाँ ये ठीक हो गया, थोड़ा स्मूथ ग्राफ बनाते हैं बिल्कुल। हाँ ये इस तरह ही करते हैं हमेशा, याद रखो। हाँ बिल्कुल इस तरह सही है, ठीक है। ये कर्व बना दिया ना, हाँ ये ठीक है, फिर ये ठीक हो गया ना। देखो फिर ये सही नहीं, इसको रेज करो, फिर जीरो जीरो आया तो वो जीरो जीरो बनाओ। मैं तुम्हें तो ये ऊपर रेज कर लो, फिर अगर जीरो जीरो था पॉइंट वो तुम्हें लगाना था ना पहले, तुम ऊपर वाले चलो रेज करो, मैं बताता हूँ तुम्हें, ठीक है। अब तुमने जीरो जीरो पर ना ये इसको ना माइनस वन वन वाला है ना जो, इसको जीरो वाले तक ले जाओ, ठीक है, जीरो वाले तक ले जाओ। स्ट्रेट कैसे जा रही, सीधी नहीं जा रही, थोड़ी कर्व जा रहा है, हाँ, थोड़ा सा जा रहा है, सीधी स्ट्रेट नहीं जा रही। देखो आई की वैल्यू माइनस वन है, नहीं तुम्हें गलत लिखी है तभी मसला हो रहा है ना। माइनस वन यहां पर नहीं बनती, थोड़ी नीचे बनती है, ठीक है। हाँ तो तुमने यहां पर लिया, देखो यहां पर तो नहीं लिया मेरे ख्याल में, हाँ यहां पर नहीं लिया तुम, देखो हाँ तो ठीक कर लो ना पहले। हाँ ठीक है, यहां पर बनता है, ये बनता है बिल्कुल, अब सही हो जाएगा, ठीक है। तुमने बना ली, अब ठीक है ना, अभी इसको कर बना दो, बन गया, तुमने ज्वाइन भी कर दी है ना, हाँ ठीक है। अब देखो ज्वाइन भी कर दी है, बिल्कुल स्मूथ बनता है ना, ठीक है। तो ये ठीक है, ये इन्होंने जो पूछा था ना ड्रॉ ग्राफ, ये हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। देखो ना अब इसमें ये पूछा use your graph to find the value of y when x की वैल्यू 1.5 है। एक ये जहां पर x की वैल्यू 1.5 वो फाइंड आउट करनी है y की, और दूसरे the value of x when y equal to 12, ठीक है। पहले x की वैल्यू जहां पर 1.5 है वहां पर y की वैल्यू बतानी है, और जहां पर y की वैल्यू 12 है वहां पर x की वैल्यू बतानी है। ये इस ग्राफ को दे के बताओ, ठीक है। ठीक है, 1.5 है, इसको डॉटेड ले जाओ ना y की, अब y की, y की यहाँ पर क्या बनती है 1.5 है ना, यहाँ पर सीधी कर्व की तरफ ले जाओ ना, कर्व, कर्व की तरफ ले जाओ, क्या y की बनती है, सही है। 1.5 तो तुम्हें सही मगर किया ना मार, तो नीचे नीचे सीधी बेशक डॉटेड लाइन से ना कर्व तक ले जाओ, डॉटेड लाइन लगा के कर्व तक ले जाओ उसी 1.5 से, हाँ यहाँ से ये ये बिल्कुल हल्की हल्की लाइन लगा दो डॉट, हाँ ये ये जो है ना कर्व पर, यहाँ पर वाई, हाँ फोर पॉइंट नाइन, ठीक है, ये तुमने y की वैल्यू होगी, जो उन्होंने पूछा था वो तुमने बता दी, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। इसका सेकंड पार्ट है जिसमें ए, क्या नाम है, y की वैल्यू दी है, वहां पर x की भी बता दो, ठीक है, चलो शाबाश। ए, अभी 4.9 ये लिखोगे तो नंबर मिलेंगे, ग्राफ देख के लिखोगे तो फिर नंबर मिलेंगे, ठीक है, तो शाबाश। अब दूसरा भी बताओ, इसमें देखो फिर लिख दो, सही, शाबाश। पर वैल्यू y की वैल्यू माइनस ट्वेल्व है, वहां पर x की दो वैल्यू बनती है वो बतानी है तुम्हें, ठीक है। Y की वैल्यू देखो माइनस ट्वेल्व कहाँ बनती है ग्राफ में, चलो शाबाश। अब ठीक है, तुम्हें ग्राफ ठीक कर ली ना, अब यहाँ पर y की वैल्यू ट्वेल्व यहाँ पर बनती है, वहां पर बताओ x की क्या वैल्यू बनती है, ठीक है, हाँ अब ग्राफ बेहतर हो गया। हाँ बिल्कुल डॉटेड लाइन से ना नीचे ले जाते हैं, बिल्कुल डॉटेड यहाँ पर देख के नीचे ले जाते हैं, यहाँ पर क्या बनती है टू पॉइंट फोर, ठीक है, तो बस ठीक है टू पॉइंट फोर तो एक्स की वैल्यू टू पॉइंट फोर लिख दोगे तो ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, अभी पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है।